आप लोगों का टाइपिंग और मैं नॉन टाइपिंग पोस्ट के फर्स्ट लिस्ट में आप लोगों का नाम नहीं भी आता है और आप लोग यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई हो, टोटल नॉन टाइपिंग की कितनी पोस्ट है आपके जोन में और आप लोगों का टाइपिंग की कितनी पोस्ट है। टाइपिंग टेस्ट देने गया था, अब जब देने गया था टाइपिंग टेस्ट तो वो इसलिए देने गया था, कैसी पोस्ट लेना चाहता है, गुड्स गार्ड्स और senior commercial cum ticket clerk जैसी। जनरल की 80 गई थी, एससी की गुणोत्तर गई थी, एसटी की चौंसठ पॉइंट छियासठ भी आप लोगों को यहाँ पे सिलेक्शन होने का चांस बनता है ये कैटेगरी का यहाँ पे। अब ओबीसी और आप लोगों का ईडब्ल्यूएस, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ आप लोगों को क्योंकि आइए दोस्तों RRB NTPC परीक्षा 2022 की तरफ फोकस करते हैं और आज आप सब लोगों के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी मैं आप सब लोगों को देने वाला हूं। मैं RRB Zone Wise आप लोगों का टाइपिंग और मैं नॉन टाइपिंग पोस्ट के ऊपर डिस्कस करने वाला हूं। उससे पहले आप लोग ये चीज़ समझ लो जो कि आप सब लोगों को समझना चाहिए और किससे समझना चाहिए, ये आप लोगों को यहाँ पर लेवल सिक्स स्टेशन मास्टर वालों से समझना चाहिए। क्यों? क्योंकि आप लोगों को ये पता होना चाहिए, अगर आप लोग ये मान लो टाइपिंग पोस्ट में गलती से ये मान लो आप लोगों का टाइपिंग पोस्ट में सिलेक्शन होने से कोई पॉइंट नंबर से रह गए, आप लोग पॉइंट आप लोग सेवन से रह गए, कोई एक नंबर से रह गया, मतलब फर्स्ट डीवी की लिस्ट में लेवल फाइव की फर्स्ट डीवी की लिस्ट में फर्स्ट डीवी और प्लस मेडिकल, इसकी फर्स्ट लिस्ट में आप लोगों का नाम नहीं भी आता है और आप लोग यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई हो और इसी के साथ में आप लोगों का यहाँ पे कट ऑफ से एक नंबर या दो नंबर भी रह रहे हैं, तो ये, ये मानो कि आप लोगों का लेवल फाइव का सेकंड डीवी, लेवल फाइव का बता रहा हूं, लेवल फाइव का सेकंड डीवी की जो लिस्ट आएगी ना उसमें आप लोगों का नाम जरूर देखने को मिल जाएगा, क्योंकि ये सब आप लोग जानते हो, ये पूर्णतः आप लोगों का लेवल सिक्स की तरह ही प्रोसेस होने वाला है। आइए दोस्तों फोकस करते हैं आप लोगों के यहाँ पे, और मैं आप लोगों को जोन वाइज में कट ऑफ बताने वाला हूँ आप लोगों का। तो जोन वाइज इनमें से एक जोन उठाने वाला हूं, वो मैं आप लोगों को यहाँ पे कट ऑफ के बारे में डिस्कस करने वाला हूं। और यही नहीं, मैं साथ में ये भी चीज़ें बताने की कोशिश करूंगा आपकी कैटेगरी में कितनी वैकेंसी है, टोटल नॉन टाइपिंग की कितनी पोस्ट है आपके जोन में, और आप लोगों का टाइपिंग की कितनी पोस्ट है, कितने चांस है आप लोगों के फर्स्ट डीवी की लिस्ट में आने का, और सेकंड डीवी का। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे आप लोग ये मान के चलो, हालांकि लेवल सिक्स में आप लोगों को रीमेडिकल जैसा देखने को मिल रहा है, पर ये मानो आप लोग लेवल सिक्स की पोस्ट, लेवल फाइव के पोस्ट में सिर्फ आप लोगों को जो गुड्स गार्ड्स है ना उसमें ए टू मेडिकल है, बाकी किसी में बी टू मेडिकल है, सी टू मेडिकल है। तो यहाँ से जो आप लोगों का री मेडिकल होगा वो बहुत कम जाएगा, पर हो सकता है गुड्स गार्ड्स पे आप लोगों का मतलब री मेडिकल का आ जाए, तो वो तो खैर बात की बात है। सबसे पहले जो हम लोगों को इंपॉर्टेंट है यार वो समझना चाहिए। अब वो समझना क्या है आप लोगों को पता होगा, इस टाइपिंग पोस्ट के अंतर्गत तीन कंडीशन मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, और ये कंडीशन आप लोगों को यहाँ पे समझना चाहिए।
दोस्तों क्या है आप लोगों को पता होना चाहिए, ये तो आप लोगों का एक एरो, ये आप लोगों का दूसरा और ये तीसरा। अगर आप इसको ध्यानपूर्वक समझने की कोशिश करते हो दोस्तों तो डेफिनेटली बता रहा हूँ इस वीडियो के अंतर्गत वो सारी जानकारी है शायद ही आप लोगों को नहीं पता होगा, और पता भी होगा तो आप लोगों को उसको सुन के और भी आप लोगों का यहाँ पे पता लग जाएगा कि कैसे कैसे क्या कुछ होने वाला है। तो दरअसल दोस्तों क्या है, टाइपिंग पोस्ट को लेके यहाँ पे जैसे कंडीशन बन रही है, एक तो कंडीशन वो बन रही है आप लोगों का, कोई बंदा है या बंदी है टाइपिंग टेस्ट फेल हो जाता है तो फेल हो जाता है तो उसका रास्ता क्या है, उसका रास्ता है यहाँ पे एनटीपी। एनटीपी का मतलब है नॉन टाइपिंग पोस्ट, और नॉन टाइपिंग पोस्ट का मतलब है आप लोगों का गुड्स गार्ड्स और senior commercial cum ticket clerk. अब आप लोग खुद बताओ, जो बंदा टाइपिंग टेस्ट फेल हुआ है यानी उसने टाइपिंग टेस्ट देने गया था, अब जब देने गया था टाइपिंग टेस्ट तो वो इसलिए देने गया था कि मेरा आराम से टाइपिंग में एक दो मार्क्स ऊपर है कट ऑफ से, आ, तो मैं आराम से यहाँ पे टाइपिंग को क्वालिफाई कर जाऊंगा तो मेरा सिलेक्शन हो जाएगा। कोई भी आप में से भी कैसे ऐसे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका टाइपिंग से, जिनके कट ऑफ से दो से तीन मार्क्स ज़्यादा हैं, और दो से तीन मार्क्स ज़्यादा है ना, वही यहाँ पे ज़्यादातर टाइपिंग देने गए थे, और जिनके कट ऑफ से दस दस पंद्रह पंद्रह मार्क्स ज़्यादा है ना, वो तो यहाँ पे टाइपिंग को स्किप कर दिए थे। क्यों? क्योंकि उनको पता था लेवल फाइव में मुझे या तो गुड्स गार्ड्स मिल जाएगा या senior commercial cum ticket clerk मिल जाएगा, इसलिए उन्होंने स्किप किया। पर कुछ ज़्यादातर ऐसे आप लोगों को देखने को मिलेंगे जिनका टाइपिंग टेस्ट है ना, वो इसलिए देने गए थे जिनके थोड़े बहुत कम मार्क्स हो कट ऑफ से, वो भी गए थे। अब आप लोग सोचो, जो टाइपिंग टेस्ट में फेल कर गया और कट ऑफ से दो तीन मार्क्स ज़्यादा हैं, जब वो नॉन टाइपिंग पोस्ट की तरफ जाएगा, नॉन टाइपिंग पोस्ट आप लोगों का गुड्स गार्ड्स और ये आप लोगों का senior commercial cum ticket clerk की तरफ जाता है, तो जाहिर सी बात है उसको ये भी नहीं मिलेगी। अब ये नहीं मिलेगी तो वो कहाँ जाएगा, आप लोगों का लेवल थ्री में आ जाएगा। अब लेवल थ्री में आएगा तो उसको अब लेवल थ्री के अकॉर्डिंग प्रोसेस हो गया उसका, तो चलो उसका तो ये तो ये तो ये होगी, एक कंडीशन तो ये होगी। दूसरी कंडीशन ये भी है कि यहाँ पे कुछ ऐसे भी बंदे हैं जिनका टाइपिंग टेस्ट तो क्वालिफाई होएगा ही होएगा, साथ ही वो यहाँ पे नॉन टाइपिंग पोस्ट की कट ऑफ भी क्वालिफाई कर रहे होंगे, क्योंकि कट ऑफ से काफ़ी ज़्यादा नंबर ज़्यादा है। तो यहाँ पे दोनों ही लोग होंगे, यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट भी वो क्वालिफाई कर रहे होंगे तो उनको टाइपिंग टेस्ट ले लेंगे। पर आप लोगों का ये पता होना चाहिए आप लोगों को, और कई सारे बच्चों की डिमांड होती है, अगर मुझे नॉन टाइपिंग पोस्ट मिल जाती है तो मैं टाइपिंग पोस्ट नहीं लूंगा, यानी कि वो कैसी पोस्ट लेना चाहता है, गुड्स गार्ड्स और senior commercial cum ticket clerk जैसी पोस्ट के ऊपर पोस्टेड होना चाहता है। ये हो गई। और जो तीसरी कंडीशन है, पहली कंडीशन बताई, दूसरी कंडीशन बताई, जो तीसरी कंडीशन है इसको आप लोग ध्यान सुनो। कुछ ऐसे स्टूडेंट होंगे जिन्होंने काफ़ी ज़्यादा मेहनत करके टाइपिंग टेस्ट को क्वालिफाई कर लिया है, और टाइपिंग टेस्ट को क्वालिफाई करने का सिर्फ एक ही रीजन है, वो पूरा का पूरा टाइपिंग की तरफ एडिक्टेड थे, फोकस थे कि मुझे टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई करना है तो करना है, और उनके कट ऑफ से दो से तीन दो से तीन मार्क्स ज़्यादा हैं, तो उन्होंने टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई किया क्योंकि उनको टाइपिंग पोस्ट लेना था। तो ये क्या लेंगे, टाइपिंग पोस्ट लेंगे। तो ज़्यादातर आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये चीज़ें मैंने क्यों बताई है, ये चीज़ें मैंने इसलिए एक्सप्लेन की है कि आप लोगों के साथ में ये प्रोसेस होने वाला है आने वाले समय में। तो ये चीज़ें मैंने इस, इस, इसलिए स्टार्टिंग में बताई।
आई होप आप सब लोग यहाँ से कुछ सीखे होंगे। अब चलते हैं आप लोग अपने आगे के प्रोसेस में। आगे का प्रोसेस क्या है, मैं जो जोन वाइज एनालिसिस कर रहा हूँ और जोन वाइज एनालिसिस में आप सब लोगों को ये पता होना चाहिए कि जो आप लोगों का टाइपिंग पोस्ट के लिए जो कट ऑफ बता रहा हूँ मैं आप लोगों को, C B T two cut off से कम इंक्रीज होगा। वो कम इंक्रीज इसलिए होगा दोस्तों क्योंकि ये आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट बीच में आ रहा है, तो टाइपिंग टेस्ट को क्वालिफाई करना है। तो मैं इनमें से एक जोन ले लेता हूं, फिर मैं आप लोगों को समझाना शुरू करता हूं। इनमें से मैं एक जोन ले रहा हूं आप लोगों का। हालांकि अब कुछ बंदे ऐसे होंगे जो अदर जोन वाले होंगे ना, इस वीडियो को छोड़ के चल जाएंगे, अदर जोन वाले होंगे ना, इस वीडियो को छोड़ के चल जाएंगे। बल्कि आप लोगों को ये सोचना चाहिए, वो ये सोचना चाहिए ये कोई सा भी जोन हो आप लोगों का प्रोसेस तो वही होना है जो मैं बता रहा हूँ। तो इसलिए आप लोग अपने जोन का भी इस तरह से चीज़ें देख सकते हो, जैसे मैं आप सब लोगों को यहाँ पे बताने की कोशिश करता हूँ। तो मैंने उठाया यहाँ पर से RRB Bangalore, तो बेंगलोर का यहाँ पे उठाता हूँ। तो बेंगलोर को उठाने के लिए सबसे पहले मुझे कट ऑफ बताने के लिए आप बताओ क्या करना पड़ेगा मुझे। मुझे आप लोगों का लेवल फाइव का C B T C B T two का कट ऑफ, जो ऑफिशियल कट ऑफ है वो निकालना पड़ेगा, और वो मैंने यहाँ पे निकाल के लेके आया हूँ। आप लोग खुद देख सकते हो अपनी आंखों से। ये मैं चीज़ें यहाँ पे निकाल के ले रहा हूँ। ये तो लिस्ट हो गई और ये आ रही है आप लोगों के यहाँ पे। अगर आप लोग इसको ध्यानपूर्वक देखने की कोशिश करोगे, ये है आप लोगों का government of India, ministry of railway, railway recruitment board और बंगलुरु, आप लोग देख सकते हो। और ये आप लोगों का लेवल फाइव और नॉर्मल कैटेगरी, और ये आप लोगों का सी बी टी टू का कट ऑफ मार्क्स ये रहा। नॉर्मल कैटेगरी तो चलते हैं, general, OBC, E W S, S C, S T, आप लोग देख सकते हो। ऊपर देख सक-, ऊपर ये वाले साइड देख सकते हो, बेंगलुरु की बात कर रहे हैं यहाँ पे। अब आप लोगों को दूसरे जोन वाले हैं, इसको छोड़ के नहीं जाना है, यही प्रोसेस आपके साथ में चलता रहेगा भाई। अब आप लोगों को यहाँ से चल रहे हैं तो general, OBC, E W S, S C, S T वाले यहाँ पे ध्यानपूर्वक देखने की कोशिश करें। तो जनरल की यहाँ पे कितनी गई थी, अस्सी गई थी और काफ़ी ज़्यादा गई है, मतलब आप लोग देख पा रहे होगे एटी। और अगर कोई बंदा यहाँ से सिलेक्शन लेना चाहता होगा और किसी के यहाँ पे माइनस वन भी है, माइनस वन क्या प्लस वन भी है, फिर भी उनका चांस बनता है यहाँ पे, क्योंकि कट ऑफ में आप लोग ये मान के चलो, जैसे जनरल की अस्सी गई थी, एससी की उनहत्तर गई थी, एसटी की चौंसठ पॉइंट छियासठ गई थी, ओबीसी की सतहत्तर गई थी, ईडब्ल्यूएस की चौहत्तर पॉइंट तैंतीस गई थी। ये अट्ठारह जुलाई को आप लोगों का रिजल्ट आया था और लेवल फाइव का रिजल्ट है, सीबीटी टू का रिजल्ट है। और यही से मैं पूछता हूँ आप लोगों का, आप लोगों का कट ऑफ मार्क्स कितना ज़्यादा है। आप लोग बेंगलुरु, बेंगलुरु से हो, बेंगलोर से हो तो आप लोग यहाँ पे कट ऑफ मार्क्स नीचे कमेंट में लिख सकते हो। अगर मैं वैकेंसी की देखूँ पहले, क्योंकि आप लोगों का सिलेक्शन किसके ऊपर डिपेंड करता है, पूरा का पूरा सिलेक्शन आप लोगों का वैकेंसी के ऊपर डिपेंड करता है। अब आप लोग मान के चलो आप लोगों की वैकेंसी काफ़ी ज़्यादा है, मतलब नॉन टाइपिंग की, नॉन टाइपिंग की आप लोगों का वैकेंसी ज़्यादा है, तो जाहिर सी बात है जब आप लोगों का शॉर्टफॉल होगा सेकंड डिवीजन में पक्का आ जाएगा, और नॉन टॉप नॉन टाइपिंग की पोस्ट ही कम है तो सेकंड डिवीजन में वैसे नहीं आएगा। और यहाँ पे टाइपिंग पोस्ट की भी देख लेते हैं। तो मैं सबसे पहले आप लोगों को वैकेंसी देखता हूँ, फिर उसके अकॉर्डिंग आप लोगों को यहाँ पे कट ऑफ का एनालिसिस करके बताता हूँ। तो सबसे पहले वैकेंसी देखने के लिए आप लोग यहाँ आ गए।
आने के बाद में आप लोग देख पा रहे होगे इस तरह से चीज़ें, ये रही आप लोगों का ये बेंगलोर चीज़ें। अब आप आराम से समझिए इस चीज़ को, आप लोगों को ध्यानपूर्वक इसको समझना है ताकि मैं आप सब लोगों को यहाँ पे समझा पाऊँ। अगर आप लोग ध्यानपूर्वक देखने की कोशिश करोगे तो मैं दोनों ही चीज़ें बताने वाला हूँ यहाँ पे, टाइपिंग पोस्ट और आप लोगों का नॉन टाइपिंग पोस्ट। तो नॉन टाइपिंग पोस्ट में कितनी है पहले देख लेते हैं आप लोगों का टाइपिंग पोस्ट में कितनी वैकेंसी है। ध्यानपूर्वक देखोगे तो ये पूरा का पूरा अभी मैं यहाँ पे एरो करके बता देता हूँ, ये पूरा का पूरा है आप लोगों का गुड्स गार्ड से लेके goods guards, junior account assistant cum typist, senior clerk cum typist और ये भी लेवल फाइव है। ये जहाँ तक लाइन दिख रही है ना, ये आप लोगों का लेवल फाइव यहाँ पे खत्म है, ये वाली लाइन पे। तो ये लेवल फाइव है आप लोगों का, ऊपर वाला भी लेवल फाइव ही है, गुड्स गार्ड्स भी तो ये लेवल फाइव ही है। तो गुड्स गार्ड्स के लेकर ही आप लोगों का ये नीचे तक दिखना है छठे पॉइंट तक। आप लोग इसमें टाइपिंग पोस्ट देखो तो टाइपिंग पोस्ट कैसे गिननी है आपको, अपनी कैटेगरी की टाइपिंग पोस्ट कैसे देखनी है, ये वाली गिननी है आप लोगों को, junior account assistant cum typist, और नीचे वाली है आप लोगों को, नीचे वाली ये रही ना, ये सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, ये है आप लोगों को यहाँ पे। तो टोटल कितनी वैकेंसी है आर डब्ल्यू एफ रीजन में और एस डब्ल्यू एफ रीजन में कितनी वैकेंसी है, ये तो ये आप लोगों के अट्ठानवे और ये छः और प्लस आप लोगों का नीचे है, नीचे कितनी वैकेंसी है ये रही आप लोगों का ये बारह, बारह और चौरानवे, तो प्लस ये आप लोगों के बारह और आप लोगों के चौरानवे, तो अट्ठानवे छः आप लोगों का एक सौ चार, एक सौ चार और एक सौ चार और एक बारह, एक सौ सोलह, एक सौ सोलह और चार, ये एक सौ बीस, यानी कि आप लोगों को यहाँ पे दो सौ बीस वैकेंसी निकल के आ रही है। तो आप लोग खुद देख लो, आप लोग आप दो सौ बीस के समथिंग वैकेंसी आ रही है, तो यानी कि अट्ठानवे एक सौ चार, हाँ दो सौ बीस की समथिंग वैकेंसी आ रही है। तो टाइपिंग पोस्ट की यहाँ पे टाइपिंग पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसी है, दो सौ बीस के समथिंग वैकेंसी है। और नॉन टाइपिंग पोस्ट की बात करें तो नॉन टाइपिंग पोस्ट में कैसे गिनना है आप लोगों को, गुड्स गार्ड्स की देख लेना है कितनी है, तो गुड्स गार्ड्स की कितनी है दो सौ बयालीस ये रही, और प्लस आप लोगों का दो सौ बयालीस और नीचे आप लोगों का ये वाली तीन सौ, ये रही तीन सौ पैंसठ, ये भी आप लोगों का senior commercial cum ticket clerk है। तो गुड्स गार्ड्स और senior commercial cum ticket clerk की कितनी वैकेंसी है आप लोगों का, छः सौ तीन, दो सौ बयालीस और ये तीन सौ पैंसठ, छः सौ सात वैकेंसी है। तो अगर टोटल देखो आप लोग यहाँ पे छः सौ सात वैकेंसी है, तो काफ़ी सही वैकेंसी है। और टोटल आप लोग देखना चाहो तो लेवल फाइव की कितनी पोस्ट है, दो सौ बयालीस और छः सौ सात। तो टाइपिंग को और नॉन टाइपिंग को जोड़ के देख लेना, पर उससे कोई मतलब नहीं है आप लोगों के यहाँ पे। तो सबसे ज़्यादा जो वैकेंसी आप लोगों का नॉन टाइपिंग की पोस्ट है, तो जाहिर सी मानो आप लोगों के यहाँ पे नॉन टाइपिंग में भी सिलेक्शन होने का ज़्यादा चांस बनते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें वैकेंसी भी ज़्यादा है। तो ये मत सोचना आप लोग यहाँ पे नॉन टाइपिंग में सिलेक्शन लेना है तो कट ऑफ से दस नंबर ही ज़्यादा होना चाहिए, पंद्रह नंबर ही ज़्यादा होना चाहिए। ये डिपेंड करता है आप लोगों का जोन वाइज के ऊपर डिपेंड करता है, आपके जोन में आपकी कैटेगरी की कितनी वैकेंसी है। अगर आपके जोन में नॉन Non typing post की वैकेंसी अगर देखा जाए तो गुड्स गार्ड्स की अभी 104 है और senior commercial cum ticket clerk की 148 है। और यही किसी और जोन में देखा जाए जनरल कैटेगरी की तो इससे कम है, तो उस जोन के व्यक्ति का यहाँ पे जब सेकंड डीवी लेवल फाइव का आएगा तो उसका सिलेक्शन नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि जोन वाइज और आपके कैटेगरी के ऊपर निर्भर करता है आपकी कितने चांस है सिलेक्शन होने के, और उसके अकॉर्डिंग देखा जाता है। जैसे मेरिट का शॉर्टफॉल होता है आप लोगों को नंबर यानी कि फर्स्ट डीवी की लिस्ट में आप लोग एक नंबर से रह गए हो लेवल फाइव में, तो ये मानो आप लोग यहाँ पे सेकंड डीवी में पूरी शॉर्ट ही है आप लोगों का। जो भी आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट क्लियर है तो आप लोगों का टाइपिंग पोस्ट के ऊपर हो जाएगा, और नहीं तो आप लोगों का नॉन टाइपिंग पोस्ट के ऊपर आराम से हो जाएगा एक दो नंबर। और पर आप लोग ये मान लो कि लेवल फाइव में अगर फर्स्ट डीवी में नहीं हुआ तो लेवल सेकंड डीवी में हो गए, जॉब तो वही मिलनी है, पैसा तो वही मिलना है, वही सैलरी मिलनी है। तो चाहे फर्स्ट डीवी की लिस्ट में हो जाए चाहे सेकंड डीवी की लिस्ट में हो जाए, उसका कोई टेंशन नहीं है। अगर फर्स्ट डीवी लिस्ट में नाम नहीं आता है तो सेकंड डीवी में जरूर आ, जरूर आएगा। अब बात करें यहाँ पे कट ऑफ की क्या कुछ वैकेंसी है, तो ये मान के चलो आप लोगों के यहाँ पे, तो मैं कट ऑफ के बारे में बताऊँ तो जनरल आप लोगों का S C S T O B C E W S. अब अब यहाँ पे जो मैंने आप लोगों को सी बी टी टू की कट ऑफ बताई यहाँ पे, तो ये मान के चलो अगर आप लोगों के C B T two cut off से टाइप में पोस्ट की बात कर रहा हूँ, जनरल कैटेगरी से हो, जनरल से हो आप लोग, यहाँ पे लिख देता हूँ जनरल से हो या फिर ओबीसी से हो या फिर आप लोग ईडब्ल्यूएस हो, इन तीनों कैटेगरी से हो तो लगभग लगभग आप लोगों का नंबर चाहिए दो से चार नंबर के बीच में नंबर हो आप लोगों के, और चार से नीचे भी है, दो भी है और टू पॉइंट फाइव भी है, या वन पॉइंट आप लोगों का एट है या वन पॉइंट सेवन है, तब भी आप लोगों को यहाँ पे सिलेक्शन होने का चांस बनता है ये कैटेगरी का यहाँ पे। अब आप लोग बोल रहे होंगे भाई कि मैंने वन पॉइंट सेवन भी बता दिया, वन पॉइंट एट भी बता दिया। अरे भाई टाइपिंग पोस्ट में ऐसे ही कट हो जाएगा, आप लोग खुद देख लेना। और ऐसा जरूरी नहीं है यहाँ पे छः छः सात सात नंबर चाहिए, कौन कह रहा है छः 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 सात सात नंबर चाहिए। आप लोग खुद सोचो अपनी आंखों से टाइपिंग टेस्ट में कितना परसेंट चालीस, कितना परसेंट पास होता है, क्योंकि बहुत सारे बंदे फेल हो जाते हैं। और जो टाइपिंग टेस्ट में तो ना आप लोगों के ऊपर का लेवल भी है, तो जहाँ पे जो टाइपिंग टेस्ट के बच्चे पास हो रहे हैं ना वो लेवल सिक्स में सेलेक्टेड हो चुके हैं। तो ऐसा नहीं है आप लोगों को दस दस नंबर पाँच नंबर चाहिए, यहाँ पे किसी में तीन चाहिए किसी में चार चाहिए। तो ये जनरल ओबीसी ये मान के चलो आप लोगों को यहाँ पे तीन से चार नंबर तो हो और बाकी एक दो नंबर हो जाए तो वो एक दो नंबर वाला का यहाँ पे सेकंड डिवीजन में आ जाएगा। तीन से चार नंबर का यहाँ पे आप लोगों का चाहिए फर्स्ट डीवी की लिस्ट में आने के लिए। और यदि जैसे मेरिट का शॉर्टफॉल होंगे तो हो सकता है आप लोगों के यहाँ पे एक दो नंबर ज़्यादा है उनका सेकंड डीवी में आ जाए, तो पॉसिबिलिटी तो यही बन रही ना। अब इसी के साथ में हम लोग आगे बढ़े तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे दो और कैटेगरी है एस सी, आप लोगों का एक तो एस सी है और एस टी है। इनके लिए आप लोग मान के चलो लगभग लगभग तीन से चार बताए ना, इससे और कम कर लो आप लोग यहाँ पे दो से तीन कर लो या दो, मतलब दो तो मान के चलो आप लोग यहाँ पे नंबर है तो आप लोग आराम से यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये हो गया आप लोगों को यहाँ पे टाइपिंग पोस्ट के ऊपर। अब आप बात कर लेते हैं नॉन टाइपिंग पोस्ट के ऊपर। तो नॉन टाइपिंग पोस्ट जैसे मैंने अभी भी बताया है तो टोटल कितनी वैकेंसी है, 607 वैकेंसी है। अब 607 वैकेंसी है तो काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। तो ये मान के चलो अगर आप लोग जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस एससी एसटी से है, अब मैंने यहाँ पर शुरू में बता दिया आप लोगों को ऐसे भी बंदे होंगे जिनका यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट क्लियर हो गया है, पर वो गुड्स गार्ड्स या senior commercial cum ticket clerk जैसी पोस्ट के ऊपर पोस्टेड होना चाहते हैं। तो यहाँ पे क्या करेंगे, आप लोगों को टाइपिंग पोस्ट को यहाँ पे छोड़ देंगे और नॉन टाइपिंग पोस्ट वाली वहाँ पे जाने की कोशिश करेंगे और उनको वहाँ पे आराम से मिल जाएगा। तो ये मान के चलो आप लोगों का करीबन ये जनरल और आप लोगों को ओबीसी और आप लोगों का ई डब्ल्यू एस, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ आप लोगों को क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारी वैकेंसी है, 607 वैकेंसी कम नहीं होती नॉन टाइपिंग में। तो ये मान के चलो आप लोगों को यहाँ पे 6 से 7 नंबर भी ज़्यादा है, नॉन टाइपिंग के लिए बता रहा हूँ, ये ये टाइपिंग के लिए नहीं है, 6 से 7 नंबर ज़्यादा है कट ऑफ से, तो नॉन टाइपिंग आराम से मिल जाएगा, कोई घबराने की जरूरत नहीं है। चाहे भले से आप लोग टाइपिंग में फेल हुए तो तब भी कोई करने तो तब भी कोई चिंता करने की बात नहीं है। अब बात कर ले आप लोगों को यहाँ पे एस सी, एस सी और एस टी, इनमें करीब करीबन आप लोगों को यहाँ पे 3 से 4 नंबर चाहिए। और जो 3 से 4 नंबर ये तो मैंने टाइपिंग के लिए बताया था, पर ये एस सी एस टी के लिए यहाँ पे सेट कर दो आप लोग यहाँ पे। तो 3 से 4 नंबर आप लोगों को एस सी एस टी के लिए चाहिए, नॉन टाइपिंग गुड्स गार्ड्स ये सीनियर कमर्शियल कम टिकट के आराम से मिल सकती है। तो ये चीज़ें मैंने बताई आप लोगों को यहाँ पे कि non N T P, non typing और आप लोगों का टाइपिंग पोस्ट के लिए कट ऑफ बताई। तो ये सारी चीज़ें थी जो मैंने आप सब लोगों के साथ में डिस्कस करी। अब सबसे एक और इंपॉर्टेंट ये आ जाता है यहाँ पे कि टाइपिंग टेस्ट के रिजल्ट यहाँ पे, जैसे ये है आप लोगों का, ये पूरा का पूरा लिस्ट है, ये बेंगलोर का ही लिस्ट है, आप लोग खुद देख सकते हो। यहाँ पे सी बी टी टू का लिस्ट है, यहाँ पे सी बी टी टू का लिस्ट है, ये आप लोगों का यहाँ पे लेवल फाइव का रिजल्ट आया था, तो ये आप लोगों का लिस्ट है। तो इस तरह से आप लोगों का यदि फर्स्ट डीवी की लिस्ट में आता भी नहीं है नंबर, डीवी और फर्स्ट डीवी की लिस्ट में नंबर नहीं आता है, तो ये मान के चलो आप लोगों का सेकंड डीवी, क्योंकि आप लोगों का कंफर्म चांस है, क्योंकि गुड्स गार्ड्स है ना, वो गुड्स गार्ड्स में आप लोगों का ए टू मेडिकल है। अब ए टू मेडिकल है तो आप लोग यहाँ पे लेवल्स इसको देख पा रहे होगे कितने बच्चों को यहाँ पे आउट किए जा रहे हैं, कहीं तो बत्तीस, कहीं तो अट्ठाईस, कितने, क्योंकि री मेडिकल दे दिया उनको, री मेडिकल दे दिया और नहीं बैठेंगे फिट तो उनको उनकी जगह दूसरे बुला लेंगे। तो आप लोगों का यहाँ पे, और जो अदर पोस्ट है जिनमें बी टू मेडिकल है, किसी में सी टू मेडिकल है, तो आप लोग ये मान के चलो ये तो बाहर नहीं होंगे, क्योंकि इनको यहाँ पे अक्सर ये चीज़ें हो जाती है, बस बाहर होते हैं तो आप लोगों का ए टू मेडिकल से होते हैं, पर वो भी यहाँ पे कंप्लीट कर लिया जाता है, क्योंकि कोई भी नहीं चाहता यहाँ पे कोई व्यक्ति यहाँ पे सी बी टी वन दे के आए, फिर सी बी टी टू दे ले, फिर साइको ये टाइपिंग दे ले इन दोनों में से, फिर उसके बाद में डीवी हो जाए, फिर वो मेडिकल देने जाए तो उसको बाहर निकल दे जाए, ऐसा नहीं करता है रेलवे, पर जहाँ तक ले लेता है और कोई चीज़ की कमी होती है तो वो यहाँ पर री मेडिकल दे देता है। तो ये सारी चीज़ें मैं आप, आप लोगों को बताने की कोशिश करी, आई होप आप सब लोग यहाँ पर समझ पाए होंगे। जो भी चीज़ें मैंने समझाई है उसके, उसके अकॉर्डिंग ही आगे प्रोसेस होने वाला है। मिलते हैं जल्दी अपने एक अच्छे से नेक्स्ट वीडियो के साथ।